हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नियो वर्ल्ड YouTube channel. दोस्तों आप सभी के लिए गुड न्यूज है और आज के ये वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपके लिए जल विभाग की सीधी भर्ती की जानकारी लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट में आई लेटेस्ट रिक्वायरमेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स इस वैकेंसी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे और अप्लाई कैसे करना है, जी हां फ्रेंड्स आपको बताएंगे। साथ ही साथ इस ऑनलाइन फॉर्म को भर करके वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, सारी जानकारी आपको डिटेल्स में देंगे। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से शिकायत भी रहती है कि आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे से लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि निकाली जा रही है नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी द्वारा। जी हां दोस्तों, एनडब्ल्यूडीए द्वारा लेटेस्ट रिक्रूटमेंट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है जो कि जल विभाग की तरफ से सीधी भर्ती है। यहां पर क्वालिफिकेशन जो है ट्वेल्थ पास से लेकर के ग्रेजुएट पास कैंडिडेट सभी अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स अगर आप बारहवीं क्लास या एनी ग्रेजुएट पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और वहीं आपको बता दें कि इस जॉब के लिए आपको जो सैलरी मिल रही है काफी अच्छी सैलरी मिल रही है, बयालीस हजार रुपए कम से कम आप जो है पर मंथ सैलरी पा सकते हैं। वहीं लास्ट डेट जो है 25 जून 2021 है अप्लाई करने की। ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, यानी कि भारत के किसी भी स्टेट में डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स सीधा आपको हमारी Official Website पर लेके चलते हैं, बाकी सभी जानकारी आपको डिटेल्स में देंगे वेबसाइट के माध्यम से। सो फ्रेंड्स हमारी Official Website पर आने के लिए आज ही गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z. जैसे फ्रेंड्स आप गूगल में सर्च करेंगे tips viral buzz dot X Y Z, आप सीधा हमारी Official Website पर आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं सीधा हमारी Official Website पर और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं national water development agency NWDA में आई लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। जैसा कि फ्रेंड्स आप यहां पर देख सकते हैं वेरियस कैटेगरीज के अंदर वैकेंसीज है। यहां पर है जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी, हिंदी ट्रांसलेटर की वैकेंसी, जूनियर अकाउंट ऑफिसर की पोस्ट है, वहीं अपर डिवीजन क्लर्क यानी कि क्लर्क की पोस्ट है, यूडीसी की है और एलडीसी की पोस्ट है। वहीं साथ ही साथ स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की भी जॉब्स यहां पर देखने को मिल रही है। टोटल वैकेंसी जो है 62 है और अप्लाई केवल आपको फ्रेंड्स ऑनलाइन ही करना है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। वहीं फ्रेंड्स सैलरी आपको मिलेगी उन्नीस हजार नौ सौ से एक लाख बारह हजार चार सौ रुपए तक पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। जॉब लोकेशन जो है फ्रेंड्स पूरे भारत की है। वहीं एज लिमिट जो है अठारह से तीस साल है और एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए आठ सौ चालीस है, वहीं एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और वुमेन्स के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए पांच सौ रुपए है। पेमेंट जो है फ्रेंड्स आप ऑनलाइन कर सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है बारहवीं पास, डिप्लोमा पास और any graduate pass candidates apply कर सकते हैं। तो अगर आपके पास में ये क्वालिफिकेशन है तो अप्लाई जरूर कीजिएगा।
इसके आवेदन जो है 10 मई से लेकर के 25 जून तक चलेंगे। यहां पर आपको अप्लाई करने का लिंक मिलेगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन का लिंक भी मिलेगा। सो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन पर आप जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं पूरी जानकारी डिटेल्स में दे रखी है। इंडियन सिटीजन से ये आवेदन मांगे जा रहे हैं, यानी कि ऑल ओवर इंडिया की ये जॉब है। कौन कौन सी पोस्ट है डिटेल्स में जानकारी है, सैलरी आपको किस लेवल के अकॉर्डिंग कितनी कितनी सैलरी मिलेगी और कैटेगरी वाइज यहां पर जॉब्स कितनी है, टोटल वैकेंसी कितनी है और हर पोस्ट के लिए एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या रखा गया है। वहीं फ्रेंड्स यहां पर आप देखते हैं पर्टिकुलर एक एक पोस्ट वाइज यहां पर क्वालिफिकेशन मेंशन कर रखी है। तो अप्लाई करने से पहले आप जो है यहां पर क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि इस नोटिफिकेशन को अच्छे से चेकआउट कर लीजिएगा, सारी डिटेल्स में जानकारी आपको यहां पर मिल जाएगी। इवन आपको एप्लीकेशन फीस के बारे में सारी जानकारी दी गई है। यहां पर आप देखते हैं आयु सीमा में छूट किस प्रकार है, रिजर्व कैंडिडेट्स को, एससी एसटी को 5 साल की छूट है, ओबीसी को 3 साल की है, बाकी पीडब्ल्यूडी को 10 साल की है, अलग अलग कैटेगरी वाइज। वहीं दोस्तों how to apply के सेक्शन पर आप आएंगे तो आपको अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस यहां पर दिया गया है और सिलेक्शन प्रोसेस की जानकारी यहां पर पूरी मिल जाएगी। अब आपको बताते हैं अप्लाई कैसे करना है। इंपॉर्टेंट लिंक्स में आपको अप्लाई करने का लिंक मिलेगा हमारी Official Website पर, यहां पर आपको क्लिक करना है, आपके सामने इस तरीके से नया पेज आ जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप लॉगिन करके फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है, रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्टर पर आपको क्लिक करना है, आपके सामने ये ऑनलाइन फॉर्म आ जाएगा। दोस्तों यहां पर जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसको आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपका पूरा नाम आपको डालना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ यहां पर देनी है आपको, उसके बाद आपका ईमेल आईडी देना है, आपका मोबाइल नंबर क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, माताजी का नाम क्या है, नेशनलिटी क्या है, उसके बाद मैरिटल स्टेटस क्या है, आधार कार्ड नंबर क्या है, कैटेगरी क्या है आपकी, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहां पर आपको आपका जो फीस का अमाउंट है वो फिल करना है। उसके बाद जो भी जानकारी आपसे मांगी जाती है वो स्टेप बाय स्टेप यहां पर फिल करनी है। उसके बाद आपका एड्रेस डालना है, स्टेट आपका कौन सा है, सिटी कौन सी है। उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स में आपको यहां पर colour passport size photograph scan करके अपलोड करनी है, सिग्नेचर भी अपलोड करने हैं। उसके बाद ये कैप्चा कोड को आपको यहां पर टाइप करना है और यहां पर चेकबॉक्स को राइट करके आपको यहां पर सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म के बटन पर क्लिक कर देना है। यहां पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आप चाहें तो यहां पर करेक्शन भी कर सकते हैं और फिर से सबमिट कर सकते हैं। तो सारी जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को चेकआउट कीजिएगा, यहां पर सारी जानकारी आपको डिटेल्स में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार अप्लाई करना है। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या शंका है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, हम आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। अधिक जानकारी के लिए वेबसाइट को विजिट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Please, thank you so much.